एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक, एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको OROP-2 से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। तो सबसे पहले आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो हमारे जितने भी एक्स सर्विसमैन हैं उनके द्वारा यहाँ पर भूख हड़ताल की गई थी, सांकेतिक भूख हड़ताल की गई थी और उसके ऊपर जो है यहाँ न्यूज़ निकल करके आ रही है कि उस पर क्या प्रभाव पड़ा है सरकार के ऊपर। तो यहाँ पर मैं पूरी चर्चा करने वाला हूँ इस न्यूज़ के ऊपर। आपको पता ही है फ्रेंड्स कि जैसा कि ONERANKONEPENSION में उसमें काफ़ी ज़्यादा विसंगतियाँ थी, तो उसी को लेकर के यहाँ पर जितने भी हमारे पूर्व सैनिक हैं उनके द्वारा यहाँ भूख हड़ताल की गई थी। यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं, ONERANKONEPENSION में वेतन विसंगतियों को दूर किए जाने पर एक समान मिलिट्री, मिलिट्री सर्विस पे दिए जाने आदि की मांगों को लेकर के फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन के आह्वान पर रविवार को, जी हाँ रविवार को पूर्व सैनिकों ने एक दिन का सांकेतिक भूख हड़ताल किया। उसके बाद यहाँ पर देखिए रविवार को सांकेतिक भूख हड़ताल की। पूर्व सैनिकों ने सरकार को चेताया कि यदि जल्द ही उनकी मांगें नहीं मानी गई तो पूर्व सैनिक अपने हकों की रक्षा के लिए सरकार से भिड़ने में भिड़ने तक से गुरेज नहीं करने वाले। जी हाँ, यहाँ पर साफ साफ चेता दिया है जितने भी हमारे एक सर्विसमैन हैं कि यदि उनकी जो मांगे पूरी नहीं होती है तो वे सरकार से डायरेक्ट जो है यहाँ पर टक्कर लेंगे और अपनी मांगों को पूरा करवा के रहेंगे, क्योंकि ONERANKONEPENSION और इक्वल MSP उनका हक है, क्योंकि उनके द्वारा काफ़ी ज़्यादा कठिन सर्विस यहाँ पर की जाती है मिलिट्री में, तो उनको उनका हक तो ज़रूर मिलना ही चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक लेटर हमें सामने निकल करके आ रहा है, government of India, ministry of personnel, public grievance and pension department of personnel and training की तरफ से। और इसका जो सब्जेक्ट है यहाँ पर आप देख से, देख सकते हैं, grant of notional increment to government, uh, servant superintendent to 30 जून और 31 दिसंबर। जैसा कि आपको पता है कि यदि आप रिटायर करते हैं 30 तारीख यानी 30 जून या फिर 31 दिसंबर को, तो आपका यहाँ पर इंक्रीमेंट लगता है। तो उसी के ऊपर ये पूरा टेबल और ये पूरा दिया गया है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि grant of notional increment to the government servant superintendent on 30 जून और ती-, 31 अगस्त, तो या 31 दिसंबर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बता दूं कि आपको देखना होता है कि यदि आपका रिटायरी 30 तारीख 30 जून को है या फिर 31 दिसंबर को है तो आपको यहाँ पर इंक्रीमेंट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, उसकी सभी की आपको जानकारी यहाँ पर लेनी होती है। तो फ्रेंड्स फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।